अस्सलाम वालेकुम क्लास फोर। एक्सरसाइज सेवन भी हमने कंप्लीट कर ली थी। अभी आप लोग page number one hundred and seventy seven open करें। अभी हम सर्कल के बारे में सारा पढ़ते हैं कि सर्कल क्या है, इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स इससे रिलेटेड क्या होते हैं, इसके कंपोनेंट्स कौन से हैं, एक सर्कल है तो उससे रिलेटेड हमें क्या क्या चीज़ें डिस्कस करनी होंगी, जो हमें अभी सेवन सी में करना है वो अभी सारी चीज़ें पहले समझें। सो, आपके पास सबसे पहले है a complete turn has three hundred and sixty degrees. जैसे कि सारा फ़ैन पिछले एक्सरसाइज में हमने देखा कि सारा अपने फ़ैन को डिफरेंट डिफरेंटली ओपन कर रही थी तो डिफरेंट एंगल्स बन रहे थे। जब सारा ने अपने फ़ैन को सबसे पहले इस शेप में थोड़ा सा खोला है तो हमारे पास एक्यूट एंगल था। Then सारा ने अपने फ़ैन को एल शेप में ओपन किया, that was right angle. जब इस एल शेप से भी ज़्यादा उसने ओपन कर लिया then it was obtuse angle. Then जब सारा ने अपने फ़ैन को इस तरह ओपन किया कि एक जस्ट हमारे पास स्ट्रेट लाइन इधर बन रही थी तो ये स्ट्रेट एंगल था। जब इस स्ट्रेट लाइन से भी और ज़्यादा पीछे उसने मूव किया अपने फ़ैन को तो वो रिफ्लेक्स एंगल बना था। नौ इस डायग्राम में देखें तो सारा ने अपने फ़ैन को टोटली ओपन करके जो उसके पार्ट्स से उन दोनों को ज्वाइन किया है तो पूरी सर्कुलर शेप बन रही है। It means उसने कंप्लीट कर लिए हैं, सारे एंगल्स को कम्प्लीटली ओपन कर लिया है तो ये कंप्लीट टर्न बन गया है जिसमें पूरा सर्कल बनते वक्त 360 डिग्री एंगल्स होते हैं, थ्री थ्री हंड्रेड एंड sixty degrees. इस कंप्लीट सर्कल में या कंप्लीट टर्न में जब उसने अपने फ़ैन को कम्प्लीटली ओपन किया तो ये 360 डिग्रीज पे उसने अपने फ़ैन को ओपन किया, पूरा कंप्लीट टर्न दे दिया। तो अब उसके पास जो शेप आई है वो सर्कल की शेप है। ठीक हो गया। तो shape my made by the one complete turn is the shape of a circle. जब एक कंप्लीट टर्न होता है, कंप्लीट टर्न जहाँ भी आएगा it means we are talking about 360 degrees. ठीक है, कंप्लीट टर्न में 360 डिग्रीज होंगे। सो ऐसी शेप जो 360 डिग्री से बनती है that is the shape of a circle. ठीक है, अब सर्कल आपके पास यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। इस सर्कल की आप डेफिनेशन प्रॉपरली पढ़ते हैं। Circle is the path of a moving point which is always at the same distance from a fixed point. अगर सेंटर में एक पॉइंट मैंने लिया, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने लिया, ठीक है, तो ये फिक्स पॉइंट हम कहते हैं।
और ये वाला जो पॉइंट है, ये पी मैंने लिया है, ये मूविंग पॉइंट है, ठीक है। एक फिक्स पॉइंट मैंने सेंटर में ले लिया है और मूविंग पॉइंट मैं साइड पे ले रही हूँ। अब सर्कल कैसे बनता है? जब ये मूविंग पॉइंट इस फिक्स पॉइंट से एक प्रॉपर डिस्टेंस पे, सेम डिस्टेंस पे, फिक्स डिस्टेंस पे मूव करना शुरू करता है। यानी ये पॉइंट पहले यहाँ से इधर मूव हुआ, देन और राउंड में आया, इस तरह मूव होता जा रहा है कि ये वाला डिस्टेंस हर जगह पे बिल्कुल बराबर है, सेंटर से हर जगह से जो डिस्टेंस आ रहा है वो बिल्कुल बराबर है। यहाँ तक कि ये मूविंग पॉइंट है चलता चलता वापस पहली पोजीशन पे आ गया। तो ये जो शेप बनी है इस मूविंग पॉइंट की वजह से, not because of the fixed point, इस मूविंग पॉइंट की वजह से ये आपके पास सर्कल की शेप आ, आ जाती है। आप लोगों के पास जो ज्योमेट्री बॉक्स है उसके ऊपर भी देखें ये सर्कल बना हुआ है। इस तरह डिफरेंट बॉल्स होंगी, डिफरेंट चीज़ें होंगी आपके इर्द गिर्द इस वक्त पड़ी होंगी। इवन यहाँ पे जो आपको स्मॉल प्लेट्स अगर बात की जा रही है, बॉटल है, कुछ भी है, ये सारे सर्कुलर शेप में है। Even our earth is of circular shape, हमारी जो अर्थ है वो भी सर्कल शेप की है, ठीक हो गया। सो, अब अगर अर्थ की बात करते हैं तो हम लोग सारे अर्थ की सरफेस के ऊपर रह रहे हैं, तो ये जो सरफेस है या वो राउंड पाथ है उसका अगर इस शेप की अगर सिर्फ बात की जाए तो ये जो मूविंग पॉइंट जिस ये जो मैं एरो मैंने लगाए हैं, ये जो मूविंग पाथ था इसका जिसको वो फॉलो कर रहा था पॉइंट, ये एज, इसको एज कहेंगे, उसका किनारा कहेंगे, और ये एज कहलाता है सर्कल का सरकमफेरेंस या बाउंड्री भी इसको कहते हैं, इसको बाउंड्री भी कह सकते हैं। सो सरकमफेरेंस आपके पास सबसे पहली हेडिंग आ गई है, एक पहला पॉइंट सर्कल से रिलेटेड पहली चीज़ आपको पता चल चल गई है, that is circumference, that is the edge of the circle और it is the boundary of the circle. आप कुछ भी कहें, एज कहें, बाउंड्री कहें, सरकमफेरेंस कहें, we are just talking about the outer line. ये जो लाइन हमें नज़र आती है ये सर्कल की है। जैसे यहाँ पे ये वाला फैन का ये वाला सारा पोर्शन, ये इसका सरकमफेरेंस होगा। अब अगर एक सर्कल को हाफ कट कर दिया जाए, जैसे कि आपके पास प्रोटेक्टर है, तो ये एक सर्कल को कट किया गया है ना, जिससे हमें ये मिला है, तो इसको सेमी सर्कुलर शेप, मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको बताया था कि ये जो प्रोटेक्टर होता है इसकी सेमी सर्कुलर शेप होती है। So half of the circle is called semi circle. Semi is another word for the half. Semi, ये जो वर्ड सेमी है इसका मतलब ही हाफ होता है, ठीक हो गया। अब इसके अलावा सर्कल के अंदर हमारे पास एक रेडियस टर्म होती है और एक डायमीटर होती है, ठीक है, और ये दोनों सर्कल के सेंटर से बिलोंग करती हैं, सेंटर से बिलोंग करती हैं। जैसे कि यहाँ पे आपके पास एक सर्कल है, उसका सेंटर पॉइंट हमने यहाँ पे लेट किया, और जब इस सेंटर पॉइंट से बाउंड्री में, बाउंड्री की तरफ या सरकमफेरेंस की तरफ किसी एक साइड पे, यानी बाउंड्री से और उस सेंटर तक का जो डिस्टेंस होता है वो रेडियस कहलाता है, that is radius, ठीक है। और जब हम इस रेडियस का डबल कर देते हैं, यानी जितना मैंने इधर लिया है इतना डॉटेड कर दिया, जिसको बाद में इधर देखें कि वो कंप्लीट शेप आ गई है लाइन, यानी रेडियस आधा इधर और हाफ जो इधर था उसको भी हाईलाइट किया, तो ये कंप्लीट जो पाथ है ये आपके पास डायमीटर होता है। बेसिकली जो रेडियस होता है ना वो सेंटर से सरकमफेरेंस की तरफ कोई भी एक पॉइंट रेडियस कहलाता है, जबकि जो डायमीटर है वो सरकमफेरेंस पे एनी टू पॉइंट्स के दरमियान डिस्टेंस होता है और वो सेंटर से गुजर के जाती है लाइन, वो ऐसी लाइन बननी चाहिए जो सेंटर से गुजर के जाए, तो ये हमारे पास डायमीटर कहलाता है। अब देखें यहाँ से कि रेडियस अगर हाफ था तो डायमीटर इधर और हाफ आ जाता है, यानी अगर रेडियस यहाँ भी हो यहाँ भी हो तो मिला के डायमीटर बनता है। It means जो डायमीटर है वो आपके पास रेडियस प्लस रेडियस है, ठीक है। ये वाला रेडियस, ये वाला देखें, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, यानी ये वाला हिस्सा, तो रेडियस प्लस, प्लस रेडियस किया तो आपके पास कंप्लीट डायमीटर आ जाता है। It means radius का फार्मूला आपके पास टू आर आ जाएगा, R plus R two R हो गए। अब नेक्स्ट पेज पे आपके पास, अ, डायमीटर और रेडियस की प्रॉपर डेफिनेशन है और ये फार्मूला भी आपको बताया हुआ है, मैंने आपको इस तरह लिख के दिखाया है, D is equal to two R, इसको टू मल्टीप्लाई are भी लिख सकते हैं। The line which, अब डायमीटर की डेफिनेशन है, line which joins two points on the circumference and passes through the centre of the circle. एक सर्कल पे उसका जो सर्कमफेरेंस है उस पर एनी टू पॉइंट्स लें, ए बी लेट्स सपोज ये पॉइंट है और ये सेंटर था सी। अब ये ए और बी को ऐसी लाइन में लाए जो सेंटर से भी गुजर के जा रही है, तो ये डायमीटर पूरा है। जबकि रेडियस a line from the centre joining any point on the circumference is called the radius. अब रेडियस के लिए आपके सेंटर से कोई भी पॉइंट मैं इस डायरेक्शन में भी ले सकती हूँ। लेट्स वो ये एफ पॉइंट था और सेंटर सी से एफ तक का जो डिस्टेंस है, हाफ वाला डिस्टेंस है, ये रेडियस कहलाता है। अब डायमीटर का फार्मूला आपके पास आ गया, टू मल्टीप्लाई रेडियस या two multiply R, diameter D is equal to two multiply R या टू मल्टीप्लाई रेडियस, ठीक है। यानी डायमीटर आपको फाइंड करना है और रेडियस अगर दिया हुआ है तो रेडियस को मल्टीप्लाई टू करेंगे तब ही आपके पास डायमीटर आएगा। लेट्स सपोज यहाँ पे अगर आपके पास रेडियस टू, थ्री था ना, मैं थ्री लेती हूँ, तो अगर आपने डायमीटर इसका फाइंड करना था ना तो रेडियस आपको थ्री दिया हुआ है ना, तो आपको टू मल्टीप्लाई आर में टू मल्टीप्लाई थ्री करना है, that is equal to six, तो आपको, अ, डायमीटर इसका सिक्स सेंटीमीटर मिल जाएगा, ठीक है। अब अगर आपकी टोटल कंप्लीट शेप अगर इस तरह की है, आप सेंटर से इस तरह पोर्शन बना देते हैं, तो यहाँ पे चेक करें ये वाला पोर्शन सिर्फ शो हो रहा है, ये वाला जो मैंने कलर किया है इधर, तो अगर आपके पास one fourth total four portions थे, उसमें जस्ट एक पोर्शन आपके पास आया, इट मीन्स ये one fourth of the circle है। तो one by four of the circle जो कहलाता है वो क्वाड्रेंट होता है। ये जो एक शेप आपके पास है, ये यहाँ पे ये जो कलर मैंने की है, ये आपके पास क्वाड्रेंट है या quarter of the circle, quadrant या quarter of the circle. Then आपके पास ये जो टर्म है सेंटर, बेसिकली ये वो फिक्स पॉइंट है जिसके गिर्द वो मूविंग पॉइंट मूव करता है। अब वो मूव कैसे करता है, वो आपके पास कंपास है, जैसे आपकी बुक पे भी है, आपके ज्योमेट्री बॉक्स के अंदर भी होगा, ये आपको नज़र आ गए। इसको कहते हैं पेयर ऑफ कंपेसेस, ठीक है। इसके थ्रू इसी तरह आपने भी पेंसिल अपनी एडजस्ट कर लेनी है और बेसिकली ये वाला पॉइंट आपका सर्कल का वो फिक्स पॉइंट होगा और आपकी पेंसिल का ये जो इधर है ये मूव करेगा। इसकी मूवमेंट से आपको वो मूविंग पॉइंट, यानी ये टिप जो है इसकी, ये मूविंग पॉइंट है और ये जो इसका है ये फिक्स पॉइंट है, ये जो पिन है इसकी कंपास की। अब अगर आपने कोई सर्कल बनाना है ना, आप जस्ट इस फिक्स पॉइंट को पहले नीचे पुश करोगे, थोड़ा सा दबा लोगे। अब मेरी पेंसिल पेज के ऊपर नहीं मैंने रखी है, ठीक है, मैंने जस्ट पिन को पुश किया हुआ है और then we will move the lead pencil. जब हमारी लेड पेंसिल मूव कर रही है तो।